Hello guys, greetings to all. मैं प्रेम आप सबका स्वागत करता हूं इस वीडियो में। कैसे हो आप सब? मुझे आशा है कि आप सब मस्त होंगे। आज है 28 जनवरी और आज हम 28 जनवरी 2020 के मोस्ट इंपोर्टेंट current affairs करेंगे। आप इस क्लास को अंत तक देखना, क्यों? क्योंकि मैं इस क्लास में आपके साथ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और स्टैटिक जीके भी डिस्कस करूंगा। इस क्लास से आपकी करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रिपेयर हो जाएगी। ये क्लास हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि मैं इस क्लास में हर लेवल के एग्जाम को कवर कर रहा हूँ। आइए आज की क्लास अपनी शुरू करते हैं। आज की क्लास भी हम एक मोटिवेशन कोट के साथ शुरू कर रहे हैं। किसी ने सत्य ही कहा है, सारी दुनिया कहती है हार मान लो, सारी दुनिया कहती है हार मान लो, लेकिन दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश कर, तू ज़रूर कर सकता है। फाइन। जब भी आप कोई भी पेपर दे के आते हो, उसका जब रिजल्ट आता है आपका क्लियर नहीं होता, तो सारे कहते हैं कि हार मान ले, तेरे से नहीं होगा। लेकिन हमारा दिल कहता रहता है एक बार कोशिश कर, तू अब एक दो नंबर से रहा है, अगली बार पूरी मेहनत करके जा, तू ज़रूर क्लियर होगा। फाइन। इसलिए आपने लोगों की बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना, बस सिर्फ और सिर्फ अपने एम का और अपनी फैमिली का ध्यान रखना कि पूरी फैमिली की आपके ऊपर कितनी आशाएं हैं। फाइन। आप इन दोनों बातों के ऊपर ध्यान रखें, अपनी तैयारी करना, देखना आप अपने एम को जरूर अचीव करोगे। आइए आज की क्लास अपनी शुरू करते हैं। मैं प्रेम आप सबका स्वागत करता हूं DK online YouTube channel पर। आज की पहली करंट अफेयर्स हमारी, किसे पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी द्वारा चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया है? ये किसे किया गया है? ये हेमंत सोरेन। ठीक है, याद रख लेना, हेमंत सोरेन को पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी द्वारा चैंपियन ऑफ चेंज अवार्ड से सम्मानित किया गया है। फाइन। ये अवार्ड बहुत सारे बंदों को दिया गया है, सिर्फ 2-3 नाम याद करने दिया गया है। जैसे पहले हैं श्री हेमंत सोरेन, ये चीफ मिनिस्टर हैं झारखंड के। नेक्स्ट है श्री मनीष सिसोदिया, ये डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं दिल्ली के, ठीक है, और ये एजुकेशन मिनिस्टर भी है। ये अवार्ड इसलिए इनको दिया है, क्यों? क्योंकि आपने देखा होगा कि दिल्ली के सरकारी स्कूलों में कितना बदलाव आ गया है। फाइन। नेक्स्ट है श्री अनुराग ठाकुर, ये है minister of state finance and corporate affairs. Next है श्री आचार्य बाल कृष्ण, इनका तो आप नाम जानते होंगे, ये बाबा रामदेव जी के साथ रहते हैं। नेक्स्ट है मिसिस शिल्पा शेट्टी एंड राज कुंद्रा, इनको स्वच्छ भारत के लिए दिया गया है। और श्रीमती दीपा वेंकट सोशल वेलफेयर और स्वर्णा भारत ट्रस्ट आंध्र प्रदेश। आप इसमें सिर्फ और सिर्फ पहले दो नाम याद रख लेना, और औरों को भी अवार्ड दिया गया लेकिन आप उसको बिल्कुल ध्यान मत रखना। आप एक बार इस पूरी लिस्ट को रीड कर लेना और आप इनमें सिर्फ और सिर्फ पहले दो नाम याद रख लेना, श्री हेमंत सोरेन जो चीफ मिनिस्टर हैं झारखंड के और श्री मनीष सिसोदिया। फाइन। नेक्स्ट है भारत के चुनाव आयोग ने किस देश के चुनाव आयोग के साथ समझौते ज्ञापन में प्रवेश करने की स्वीकृति दी है? ये कौन से देश के चुनाव आयोग के साथ समझौते ज्ञापन में प्रवेश करने की स्वीकृति दी है? वो है तुनिशिया और गोयना। ठीक है, याद रखना। मंत्रिमंडल ने भारत के चुनाव आयोग को तुनिशिया और गुयाना के चुनाव आयोग के साथ समझौता ज्ञापन में प्रवेश करने की स्वीकृति दी है। फाइन। नेक्स्ट है, ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में भारत का कौन सा रैंक है? इसमें भारत का कौन सा रैंक है? ये है 72 रैंक। ठीक है, याद रख लेना। ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिव इंडेक्स 2020 में भारत का 72 रैंक है और 2019 में भारत का रैंक 80 था। और ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिव इंडेक्स यानी GTCI 2020 has been released at the annual meeting of the World Economic Forum on January 20, 2020। Fine. और INSEAD Business School release the GTCI report with the help of Google and Adecco Group. ठीक है, आप इसमें सिर्फ तो ये याद रख लेना कि जो ग्लोबल टैलेंट कॉम्पिटिटिव इंडेक्स है इसको कौन रिलीज करता है? INSEAD business school. ठीक है, आप सिर्फ और सिर्फ ये याद रख लेना। और इस लिस्ट में स्विट्जरलैंड ने टॉप किया है। फाइन। नेक्स्ट है, कौन सा देश पहली बार म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन में भाग लेगा? ये कौन सा देश है? ये है उत्तर कोरिया यानी नॉर्थ कोरिया। ठीक है, याद रख लेना। इस बार उत्तर कोरिया देश पहली बार म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन में भाग लेगा। ठीक है, और ये कहाँ हेल्ड होती है? ये it is held in Munich और ये जर्मनी में है। फाइन। इसके साथ साथ आप याद रख लेना इसका मोटो क्या होता है? इसका मोटो होता है पीस थ्रू डायलॉग। फाइन। और इसका फॉर्मेशन 1963 में हुआ था। ठीक है, आप इसमें इसका फॉर्मेशन भी याद रख लेना। नेक्स्ट है, देश का पहला ई कचरा क्लिनिक कहाँ खोला गया है? ये कहाँ खोला गया है? और ये भोपाल मध्य प्रदेश में। फाइन, याद रख लेना। देश का पहला ई कचरा क्लिनिक भोपाल मध्य प्रदेश में खोला गया है। नेक्स्ट है, सागर माथा डायलॉग किस देश में आयोजित किया जा रहा है? ये किस देश में आयोजित किया जा रहा है? ये नेपाल में किया जा रहा है। हिमालय को ही नेपाल में सागर माथा कहते हैं। ठीक है, और इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है climate change, mountains and the future of humanity. Fine. और इसमें हमारे देश के प्रधानमंत्री मिस्टर नरेंद्र मोदी और इमरान खान को भी इन्वाइट किया गया है। नेक्स्ट है, भारत किस देश को 30,000 ड्रॉप्स वैक्सीन की खसरे की बीमारी से निपटने के लिए दे रहा है? ये किसे दे रहा है? ये मालदीव को दे रहा है। ठीक है, याद रख लेना। India helps Maldives to tackle measles disease, 30,000 drops and rubella vaccine to give to the islands. Fine, आप इसको याद रख लेना। ठीक है, और उसके साथ साथ आप ये भी याद रख लेना, मालदीव की कैपिटल मेल है और यहाँ के प्रेसिडेंट इब्राहिम मोहम्मद जी हैं। फाइन। नेक्स्ट है, 44वें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले में किस देश को थीम देश चुना गया है? ये किस देश को थीम देश चुना गया है? ये रूस को चुना गया है। ठीक है, याद रख लेना, 44वें अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले में रूस को थीम देश चुना गया है। फाइन।
नेक्स्ट है, किसने 2030 तक
कार्बन नकारात्मक यानी कार्बन नेगेटिव बनने की घोषणा की है? ये किसने किया है? ये माइक्रोसॉफ्ट ने की है। ठीक है, याद रख लेना, माइक्रोसॉफ्ट ने 2030 तक कार्बन नकारात्मक यानी कार्बन नेगेटिव बनने की घोषणा की है। नेक्स्ट है, किस राज्य को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार 2020 दिया गया है? ये किसे दिया गया? ये उत्तराखंड को दिया गया। ठीक है, और ये उत्तराखंड के disaster mitigation and management centre यानी आपदा न्यूनीकरण और प्रबंधन केंद्र को दिया गया है। ठीक है, अब याद रख लेना, उत्तराखंड राज्य के disaster mitigation and management centre को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंध पुरस्कार 2020 दिया गया है। नेक्स्ट है, सुप्रीम कोर्ट को किसने कहा है कि जिसके खिलाफ क्रिमिनल केस है उनको चुनाव की टिकट नहीं देनी चाहिए? ये किसने कहा है? ये चुनाव आयुक्त ने कहा है। ठीक है, वैसे ये क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं बनेगा, इसको मैंने आपकी जनरल नॉलेज के लिए इंक्लूड किया है। फाइन। 2019 में ही लोकसभा के इलेक्शन हुए हैं और उसके अंदर ऐसे कितने मंत्री हैं जिनके खिलाफ क्रिमिनल केस चल रहे हैं। ठीक है, इसलिए मैं आप सबको कहना चाहता हूं कि आपके पास राइट टू वोट का अधिकार है, आप उस बंदे को वोट दिया करो जो काम करे, ना कि आप पार्टी के बेस पे किसी को वोट दिया करो। जो नेता आपकी बात सुनता हो और आपके काम करता हो, आप सिर्फ और सिर्फ उसको ही वोट दिया करो। ठीक है, जैसे 43% people against criminal cases in Lok Sabha, कि जो लोकसभा में मिनिस्टर्स चुन के गए हैं उनमें से 43% पीपल के अगेंस्ट क्रिमिनल केस चल रहे हैं और उनमें से 29% people against serious criminal cases, यानी उनमें से 29% पीपल्स के अगेंस्ट सीरियस क्रिमिनल केस चल रहे हैं, जैसे किडनैपिंग, रेप, मर्डर एसेट्रा। ठीक है, और ये डाटा किसने रिलीज किया है? और it is according to the association for democratic reform. ठीक है, ये क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं बनेगा, ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ मैंने आपकी नॉलेज के लिए इंक्लूड करा है ताकि जिससे आप अगली बार अपना राइट टू वोट का अधिकार ठीक से यूज़ कर सके। अगर आपको कोई भी अच्छा बंदा नहीं लगता तो नोटा का ऑप्शन होता है, आप उसको भी दबा सकते हैं। अच्छी पहल हो रही है और आशा है कि बहुत ही जल्दी सुप्रीम कोर्ट भी इसके ऊपर एक्शन लेगा, जिससे कि अब किसी भी बंदे के खिलाफ कोई भी क्रिमिनल केस होगा तो उसको चुनाव की टिकट नहीं दी जाएगी। फाइन। नेक्स्ट है, सबसे ज़्यादा फीफा वर्ल्ड कप किसने जीता है? ये किसने जीता है? ये ब्राज़ील ने जीता है। ठीक है, याद रख लेना, ब्राज़ील ने सबसे ज़्यादा फीफा वर्ल्ड कप जीता है। ये तो आपको पता होगा 2020 में फीफा वर्ल्ड कप का 22वां एडिशन है और ये कतर में होगा। ठीक है, और ब्राज़ील ने इसको 5 बार जीता है। ठीक है, और पहला फीफा वर्ल्ड कप 1930 में खेला गया था और 2026 में यूएसए, कनाडा और मैक्सिको ये तीनों मिलके फीफा वर्ल्ड कप को ऑर्गेनाइज करेंगे।
नेक्स्ट है, दूरसंचार विभाग ने भारतीय एयरटेल में 49% से बढ़ाकर कितने प्रतिशत तक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की सीमा को मंजूरी दे दी है? ये कितने की दे दी है? ये 100% दे दी है, ठीक है। याद रख लेना, दूरसंचार विभाग ने भारतीय एयरटेल में 49% से बढ़ाकर 100% तक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा को मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट है, दत्तू भोकनाल किस खेल से संबंधित है? ये किस खेल से संबंधित है? ये रोइंग से संबंधित है। और ये न्यूज़ में क्यों थे? इसलिए न्यूज़ में थे, क्यों? क्योंकि भारतीय ओलंपिक संघ के हस्तक्षेप के बाद भारत ने दत्तू भोकनाल पर प्रतिबंध हटा दिया है। फाइन। और यह रोइंग से संबंधित है, ठीक है। इनके ऊपर कोई प्रतिबंध लगा दिया गया था जो वो हटा दिया गया है, ठीक है। और he is an Indian rower who had qualified for the 2016 Rio summer Olympic, ठीक है। अब बस और बस सिर्फ दो बातें याद रख लेना, दत्तू जी रोइंग से रिलेटेड हैं और इन्होंने 2016 में रियो समर ओलंपिक के लिए क्वालिफाइड किया था। फाइन। नेक्स्ट है, 2020 का G77 यानी ग्रुप ऑफ 77 नेशन किस देश में आयोजित किया जाएगा? ये किस देश में आयोजित किया जाएगा? ये गुआना में, ठीक है। याद रख लेना, 2020 का ग्रुप ऑफ 77 नेशन गुआना में आयोजित किया जाएगा, ठीक है। और जो G77 है ये 135 डेवलपिंग नेशंस का ग्रुप है, ठीक है। और इसकी एस्टेब्लिशमेंट 1964 में हुई थी। फाइन। नेक्स्ट है, चीनी का सबसे ज़्यादा निर्यात कौन सा देश करता है? यानी लार्जेस्ट एक्सपोर्टर ऑफ शुगर वो कौन है? वो है ब्राज़ील, ठीक है। और ये 35% एक्सपोर्ट करता है। जैसे आपको पता होगा हमारे 71वें गणतंत्र दिवस पर ब्राज़ील के president mister Bolsonaro chief guest थे, ठीक है। इसलिए ये क्वेश्चन हमारे पेपर के लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है। और शुगर केन फार्मर्स ने ब्राज़ील प्रेसिडेंट बोल्सोनारो को काले झंडे दिखाए हैं क्योंकि इन्होंने भारत के खिलाफ WTO यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन गन्ने के प्राइस पॉलिसी के खिलाफ भारत के अगेंस्ट केस कर रखा है, ठीक है। इसलिए ICCFM यानी Indian coordination committee of farmers movement ने इनको काले झंडे दिखाए हैं, ठीक है। और 2018-19 में India overtook Brazil to become the world's largest sugar producer, ठीक है। कि 2018-19 में इंडिया वर्ल्ड का लार्जेस्ट शुगर का प्रोड्यूसर था और ब्राज़ील सबसे लार्जेस्ट एक्सपोर्टर था, ठीक है। नेक्स्ट है, कैबिनेट समिति ने कहाँ के हिंदुस्तान फ्लोरोकार्बन संयंत्र को बंद करने की मंजूरी दे दी है? ये कहाँ के हिंदुस्तान फ्लोरोकार्बन प्लांट को बंद करने की मंजूरी दे दी है? ये दे दी है तेलंगाना के, ठीक है। याद रख लेना, कैबिनेट समिति ने तेलंगाना के हिंदुस्तान फ्लोरोकार्बन प्लांट को बंद करने की मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट है, किसे ग्रीस की पहली महिला राष्ट्रपति चुना गया है? किसे चुना गया है? ये चुना गया है कटरीना सेकेलारोपोलो, ठीक है ना। कैटेरिना को ग्रीस की पहली महिला राष्ट्रपति चुना गया है। नेक्स्ट है, गणतंत्र दिवस समारोह में कौन सी विषय वस्तु की झांकी को थीम के रूप में प्रदर्शित किया गया है? ठीक है, ये किसे प्रदर्शित किया गया है? ये तीन झांकी को थीम के रूप में प्रदर्शित किया गया है। पहली है जयपुर की चारदीवारी, गुजरात के पटान में प्रतिष्ठित स्टेपवेल और सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव जी की 550वीं वर्षगांठ। ठीक है, ये इन तीन झांकियों को थीम के रूप में प्रदर्शित किया गया है, तो आप इसको भी याद रख लेना। और इस बार गणतंत्र दिवस में 22 झांकियाँ थी। नेक्स्ट है, हसन दीप की अध्यक्षता में कहाँ नई सरकार के गठन की घोषणा की गई है? ये कहाँ की गई है? ये लेबनान में की गई है। ठीक है, याद रख लेना, लेबनान एक अफ्रीकन कंट्री है ना। हसन दीप की अध्यक्षता में लेबनान में नई सरकार के गठन की घोषणा की गई है। और लेबनान की कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी बेरट है और यहाँ के प्रेसिडेंट है माइकल। नेक्स्ट है, रिलायंस जियो कंपनी अपने प्लेटफॉर्म से कौन से माध्यम से भुगतान की सुविधा देने वाला पहला दूरसंचार ऑपरेटर बन गया? ये कौन से माध्यम से भुगतान की सुविधा देने वाला पहला दूरसंचार ऑपरेटर बन गया है? यह यूपीआई से। ठीक है, और यूपीआई की फुल फॉर्म है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। ठीक है, आपके पेपर में यूपीआई की फुल फॉर्म भी पूछ सकते हैं, इसलिए आप याद रख लेना। फाइन। रिलायंस जियो कंपनी अपने प्लेटफॉर्म से यूपीआई माध्यम से भुगतान की सुविधा देने वाला पहला दूरसंचार ऑपरेटर बन गया है। फाइन। मुझे आशा है कि आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी, लेकिन आप एक दो दिन से वीडियो को शेयर नहीं कर रहे हैं। आप इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करो ताकि और भी बच्चे जुड़कर अपनी नॉलेज को बढ़ा सके। आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आप सबके कमेंट पढ़ता हूँ और रिप्लाई भी दूंगा। और अब बहुत ही जल्दी अगली वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat. Thank you and have a nice day.